गहां मर गया शर्मे था Шर्मा? शर्मा, अरे कहां तू? सुफ़ा से तेरे को कॉल कर रहा है अरे क्या करूँगा? बीबी ने सुबा से घर की सफाई में लगा रखका है छोड़ तू बता, बात हुई क्या तेरी तेरे लॉंडे से? अरे नहीं यार, क्या बात करो, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा श्यागल साब, आज तो बात कर लो अपने लोंडे से इतना बड़ा हो गया है, अब किस चीज के अनतिजार कर रहे हो अब अगर बाटिया जी के लोंडे की तरह हाथ में डारेक्ट पुता पकड़ा दिया ना, तो कहीं के नहीं रहोगे पुता श्यागल साब, श्यागल साब, बस जाओ और कर लो बात, बाब हो यार उसके अब अलवेस रिमेंबर, बाब तो बाब ही होता है हाई याशियमा, यह तुम्हें सही हो रहा है, आखे भाप हो ना उसका, और भाप तो भाप होता है, तो तो फोर रख, आज ही मैं उस्से बात करता हूँ, देख तू, आख तो बात काती पड़ेगे क्या है स्कुर्स, यह फोरे स्कोप देदा में लोगो? तू, नहीं लोगो ओइ बंदा मैं ले पिछे मंदा अरे अरे बॉपा श्टार है यह डाईड पेटा, सोतनीद आता तू? नहीं डाइड गेंगेड़ो तू मरवादियन आपने फिसे हो हो, स्वरी स्वरी खाना है तूने? क्या बोल रहे हो आप? यह कैसी मम्मी कैसी बाते कर रहे हो मम्मी? अल नहीं यार और यह टेंशन माला चेरा क्यों बनाया बाई सब ठीक है घर में? मॉम का है? मॉम? मॉम? ओ यह राम से ओ अई सुले की तेरी माँ ओ यह कोई टेंशन नहीं है यार लेकिन एक बड़ी ज़रूरी बात करनी है तुसे हाँ बोलो बेटे अब तुम हो गयो बड़े लेकिन हरकतों से नहीं लगता है पर चमभाने को लगता है तो मुझे भी यह लगता है कि यह सई टाइम आ गया कि तुम्हे कुछ चीनों का ग्यान वे कौनसा ग्यान औरे वही वाला ग्यान जो हर बापको अपने बेटे को देना चाहिए पापा नहीं यार प्लीज यार यह सब बाते मत करो मुझे सेक्स की बाते में सब पता है और कोड़ हो जाएगा यार आप यह सब बात करोगे तो देखो मैं आपकी ओलादू इतनी समझतो है ना मेरे अधा मुझे नहीं चाहिए कोई ग्यान वाल यार उखोते सेक्स वोई सेक्स की बात नहीं कर रहा हूँ शादी की बात करने आया हूँ अरे भाकी लोगों की तरह सेम कंटांग थोड़ी डालेगे वराइटी भी होनी चाहिए कोई है कोई हाँ वराइटी भी होनी चाहिए मैं एक मिट शादी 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 का ख्याल कहां से अगया डैड मेरी एस चूड़ी है शादी की अभी कली तो आपने मेरे 25th birthday मनाया और 25 नंबर के कैंडल भी नहीं थी आपके पास पंदरा नंबर से काम चलाया है आपने तो अभी शादी का कहां से आगया है मेरे को निकरनी कोई पी आदिवादी तेरी उमर में ना तेरे बाप की चार उलादे थी उनमें से एक निकम्मी अवलाद मेरे सामने बैठे हुए जरूरी है जो आपने अपने उमर में गल्टी करती हो मैं भी करूँ अब आपकी उमर में ना शादी से पेले के आप्शन कम्मी होती कैं तो आप तो रहनी ही चलो मैं सोने गा रहा हुए तो पहर में हाँ भई आपके निगम्मी उलाद है कोई काम तो होता नहीं है तो सोईगी चलो मैं जा रहा हूँ शर्मा ना बिल्कुछ सही कहता था आज कल की उलाग भी ना ब्रस कुछ सिखने का नाम में लेती और अगर सिखाने बैठो तो उल्टाग बाप को ही सिखा देती है ठीके बाप अप्षमा जी की सुन लो जिसकी मजी सुनो पर में को कुछ मत बोलो मैं जा रहा हूँ अभी नब अरे सुन तो अरे हाँ है के ना है मैं आगे क्या बोलू उनको अगर अब में से शादी के वादे में बात की ना तो मैं भाटती आउटी की सारी चाइट मम को उहतBoy कर दो सारी स्क्रींशोट पड़े में मेरे पास वेई कंसे स्कृँण स्क्रींशोट कुछ está रविवार की शाम ती मौसम पड़ा सोहान था फोन में आग लगी थी जिसके वो सामने बैठा मेरा बात था लव यू डाइट साले में डाइट समझाने आय था और इसके मुझे ही समझा थे बुझे का पठा कही वह रो इधर अब क्या सब कुछ इसी एपिसोड में जानना है कि बाप और बेटे की कन्वेसेशन के अंदर में क्या नया मोड आया भाई क्रमेंट करो और इस वीडियो को लाइक करो सब्सक्राइब करो और शेर करो शेर जितना जादा हो सके उतना शेर करो समझे